हेलो दोस्तों, आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि सर ये रिजर्वेशन वाला जो वुमेंस रिजर्वेशन वाला जो टॉपिक है, इस पर आप मेंस के लिए किस प्रकार से आंसर राइटिंग में प्रश्न आ सकते हैं, उसका क्या आंसर होगा, आप प्लीज़ बनाएं। तो देखिए, सबसे पहले तो ये न्यूज़ है जो द हिंदू का एक कटिंग है पेपर का, तो ये इम्पोर्टेंट है। सबसे पहला चीज़, किसी भी बिल या कानून सबसे पहले ड्राफ्ट तैयार किया जाता है। आपको पता होगा ड्राफ्ट, ड्राफ्ट तैयार किया जाता है, यानी कि मसौदा तैयार किया जाता है। तो प्रारंभ में क्या होता है, मसौदा तैयार किया जाता है और मसौदा जब तैयार हो जाता है इसे बिल के रूप में पेश करते हैं। ये बिल के रूप में इसे फिर पेश किया जाता है लोकसभा में, लोकसभा या फिर राज्यसभा, जहां भी आपको दोनों में से किसी भी आप जो हैं तो सभा में आप पेश कर सकते हैं। तो बिल जब जैसे ही पेश होता है और बिल को जैसे ही राष्ट्रपति के द्वारा मंजूरी मिल जाती है, वो क्या बन जाता है, कानून बन जाता है, कानून बन जाता है। तो ये तीन चीज आपको याद रखनी है। सबसे पहले ड्राफ्ट होता है, किसी भी चीज का ड्राफ्ट, इसमें बार-बार संशोधन किया जाएगा। फिर बिल आएगा, बिल में लोकसभा के सदस्यों या राज्यसभा के सदस्यों के अनुरोध पर संशोधन किया जा सकता है, लेकिन जब कानून बन जाता है तो उसमें संशोधन नहीं किया जाता, ठीक है। तो फिर आते हैं हम लोग कि ये जो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि ये जो बिल आया है, बिल का नाम क्या है, तो बिल का नाम है नारी शक्ति वंदन बिल। नारी शक्ति वंदन बिल को किसने पेश किया लोकसभा में, तो केंद्रीय कानून मंत्री हैं अर्जुन राम मेघवाल। केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल जी हैं, उन्होंने नारी शक्ति वंदन बिल को पेश किया है। और अगर ये कानून में बदल जाती है तो इससे क्या होगा, लोकसभा में भी तैंतीस परसेंट, लोकसभा में भी तैंतीस परसेंट महिलाओं के लिए आरक्षित हो जाएगी सीटें। साथ ही साथ राज्य के जो भी तीस विधानसभा हैं, तीस विधानसभा आपको पता होगा, तीस विधानसभा में तैंतीस फीसदी सीट। जैसा कि आपको पता होगा कि दिल्ली और पुदुचेरी, दिल्ली और पुदुचेरी दोनों जगह पे क्या है, दोनों जगह पे विधानसभाएं हैं, तो वहां पर भी क्या होगी, तैंतीस प्रतिशत सीट जो है वो आरक्षित हो जाएंगी, ठीक है। अगर कोई अपवाद स्वरूप इसमें कुछ अगर वो चेंज ना किया जाता तब, ठीक है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से अनुच्छेद प्रभावित होंगे, यानी नारी शक्ति वंदन बिल जो है इसमें क्या है, तो बिल है, यानी इसमें कुछ चेंजेस होंगे। क्या-क्या चेंजेस हैं, तो ये चार चेंजेस हैं, याद रखिएगा, ये चार अनुच्छेद आपको याद रखने हैं। जैसे ही आरक्षण देने की बात होगी तो सबसे पहले इसमें चेंज होगा। क्या-क्या चेंज होगा, तो दो सौ डबल ए, आपको पता होगा ये दिल्ली से संबंधित अनुच्छेद है, ये दिल्ली से संबंधित अनुच्छेद है दो सौ उनचालीस ए ए। इसके माध्यम से national capital territory of Delhi के लिए महिलाओं के लिए जो है तैंतीस फीसदी आरक्षित होंगी सीटें। वर्तमान समय में दिल्ली में सत्तर सीटें हैं, इसमें से तैंतीस फीसदी यानी कि तेईस सीटें जो है वो महिलाओं को आरक्षित कर दी जाएगी। इसके बाद आते हैं अनुच्छेद 330 का ए। अनुच्छेद 330 का ए के माध्यम से reservation of seat for SC and ST के लिए संसद में महिलाओं के लिए जो पहले से प्रावधान थे उसी में तैंतीस फीसदी आरक्षित हो जाएंगी सीटें। यानी कि जो मैं ये एस सी एस टी के लिए थे, एस सी एस टी इसमें मेल फीमेल दोनों है, इसमें मेल और फीमेल दोनों है, ठीक है। लेकिन इसी में से जितनी सीटें थी उसी सीट में से तैंतीस फीसदी जो है वो महिलाओं के लिए वो आरक्षित कर दी जाएगी, ठीक है। यानी कि अलग से महिलाओं को ये सीट नहीं दिया जाएगा। जो एस सी एस टी की महिलाएं हैं उनको एस सी एस टी के सीट में से ही तैंतीस फीसदी सीट दी जाएगी। चलिए अगला है 332 का ए। इसमें आपको पता होगा 332 का ए में राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए तैंतीस फीसदी आरक्षण का प्रावधान कर दिया गया है। और इसके बाद है 334 का ए, इसमें एक नया क्लॉज जोड़ दिया जाएगा। अब वो क्लॉज क्या जोड़ा जाएगा, वो बोला जाएगा कि मात्र 15 साल के लिए आपको ये चीज दिया जा रहा है। यानी जो ये जो आरक्षण है, ये आरक्षण की महिलाओं के लिए जो आरक्षण की व्यवस्था ये मात्र 15 साल की अवधि के लिए आपको दिया जा रहा है, ये अनलिमिटेड नहीं है। 15 साल बाद फिर से आपको क्या होगा, ये बिल आएगा और फिर से जो है अगर देना होगा तो फिर से दिया जाएगा। बिल लागू होने के बाद महिलाओं की महिलाओं को कितनी सीटें मिलेंगी, तो वर्तमान समय में लोकसभा में है कितनी सीटें, 543। अब उसका तैंतीस फीसदी सीट जो है वो किसके लिए आरक्षित हो जाएंगी, तैंतीस फीसदी सीट वो महिलाओं के लिए। तो वर्तमान समय में है कितनी सीट, पाँच सौ तैतालीस। और अभी अगर पूछा जाए जब आरक्षण आरक्षण लागू नहीं हुआ है उस समय में कितनी महिलाएं हैं, तो बेरासी सांसद है सत्रहवीं लोकसभा में। सत्रहवीं लोकसभा में सत्रहवीं लोकसभा में कितनी सीटें हैं महिलाओं के लिए? महिलाओं के लिए सीट नहीं है, बल्कि ये लोग अपने दम पे चुन के आई हैं, यानी कि बेरासी महिला सदस्य हैं, ठीक है। इनका कंपटीशन पुरुषों से भी था, लेकिन जब सीट आरक्षित हो जाएंगी तो वहां कंपटीशन केवल और केवल किनके बीच में होगा, महिलाओं और महिलाओं के बीच, यानी कि महिला महिला के बीच में कंपटीशन होगा। तो टोटल 543 सीट है, बेरासी वर्तमान समय में महिला सीट है। लेकिन जैसे ही लोकसभा ये बिल पारित हो जाएगा तैंतीस फीसदी वाला, ये लागू हो जाएगा, जैसे ही लागू होगा उसके बाद लोकसभा की टोटल सीट जो है 543, 543 सीट, इसमें से जो है वो कितनी सीटें मिलेंगी? तो एक सौ इक्यासी सीट में रिजर्व हो जाएंगी। यानी अभी अगर एक बेरासी है तो इसमें निन्यानवे सीट, निन्यानवे सदस्य और बढ़ जाएंगे और हो जाएंगे कितने? तो एक सौ इक्यासी। ये कम से कम। इसके बाद भी अगर महिलाएं चाहे तो वो अन्य सीटों पर भी चुनाव लड़ करके जीत सकती हैं और ये जो नंबर है इसको इंक्रीज कर सकती है, बढ़ा सकती हैं, ठीक है। यानी कि एक सौ इक्यासी सीटों पर सिर्फ महिलाओं का प्रतिनिधित्व होगा। फिर आगे आ जाते हैं हम लोग, महिला आरक्षण बिल में एस सी एस टी वर्ग की महिलाओं के लिए क्या प्रावधान? तो अलग से तो आरक्षण नहीं मिलेगा, ये पहले हम लोग बात कर चुके हैं। तो वर्तमान समय में आपको पता होगा कि जो एस सी और एस टी हैं, एस सी प्लस एस टी, और इसमें मेल के लिए, मेल प्लस फीमेल दोनों के लिए कितनी सीटें हैं? तो दोनों के लिए जो सीटें हैं वो हैं एक, एक सौ इकतीस सीट, एक सौ इकतीस सीट। तो वर्तमान समय में एस सी एस टी और एस सी एस टी के लिए लोकसभा में कितनी सीटें हैं? तो एक सौ इकतीस सीट रिजर्व है, ठीक है। एससी और एसटी को जोड़ करके, क्यों? क्योंकि एससी को याद रखिएगा, एससी को चौरासी सीट है, एससी को वर्तमान में चौरासी सीट है और एसटी के लिए सैतालीस सीट है, एससी के लिए सैतालीस सीट है। तो यानी कि दोनों जोड़ करके कितने हो गए? एक सौ इकतीस। अब अब बोला जा रहा है कि महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा, तो तैंतीस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा तो आपको याद होगा कि चौरासी और सैतालीस जोड़ने के बाद एक सौ इकतीस होता है। तो इसका अगर हम देखते हैं तैंतीस परसेंट, तो तैंतीस परसेंट देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि कितना है टोटल, तो फोर्टी फोर कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा चौवालीस। तो यानी कि चौवालीस जो है सीट, ये एक सौ इकतीस में से ये चौवालीस सीट है, ये महिलाओं के लिए, एस सी एस टी महिलाओं के लिए ये आरक्षित हो जाएगा, ये चौवालीस सीटें, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको आगे देखते हैं कि ओबीसी महिलाओं के लिए क्या है। तो ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास जो है, ये लोकसभा में ऐसी कोई व्यवस्था है नहीं सीट की, तो ओबीसी सीट के लोकसभा में वर्तमान समय में नहीं है, इसीलिए इनको जनरल के साथ ही रखा जाएगा। तो जो चौवालीस सीट, जो चौवालीस सीट थी एससी और एसटी वाली, तो एससी एसटी चौवालीस सीट आपको महिलाओं के लिए, ये ये फीमेल के लिए चौवालीस सीट हमने पिछले स्लाइड में बात किया था। तो अब देखते हैं कि बचा कितना सीट, टोटल सीट कितना है, तो टोटल सीट महिलाओं के लिए कितना है, टोटल सीट महिलाओं के लिए कितना है, एक सौ इक्यासी, एक सौ इक्यासी। इसमें से चौवालीस सीट किसके लिए रिजर्व हो गई, तो ये हो गई रिजर्व किसके लिए, तो एससी और एसटी के लिए, एससी एसटी महिलाओं के लिए चौवालीस सीट। टोटल महिलाओं के लिए कितनी सीटें होंगी, एक सौ इक्यासी। तो बचा कितना सीट, तो इसके बाद बच जाता है एक सौ सैंतीस सीट, एक सौ सैंतीस सीट बच जाता है। तो ये जो एक सौ सैंतीस सीट है, इस पर जनरल भी, जनरल महिलाएँ भी हैं और ओबीसी महिलाएँ भी हैं, ठीक है? तो ये भी इस सीट पर जो है चुनाव लड़ेंगी, ठीक है? चलिए तो ये आप समझ चुके होंगे। आगे है, क्या महिलाओं को राज्यसभा में आरक्षण मिलेगा? तो राज्यसभा के लिए ये बिल नहीं है। राज्यसभा में तो मनोनीत करके लाना है तो वो तो अलग सी चीज हो गई। चुन करके कहाँ आता है? तो लोकसभा में या विधानसभा में। तो फिर महिला आरक्षण बिल कब से लागू होगा? तो बोला गया है कि देखिए, पहले जनगणना होगा। पहले क्या होगा? जनगणना होगा, जनगणना। तो जैसे ही जनगणना होगा पहले, उसके बाद क्या होगा? डिलिमिटेशन यानी कि परिसीमन होगा। अनुच्छेद बेरासी, अनुच्छेद बेरासी के अंतर्गत, अनुच्छेद बेरासी के अंतर्गत परिसीमन, परिसीमन होगा, याद रखिएगा। तो परिसीमन में होता क्या है कि पहले आबादी को तय कर लिया जाता है कि इतना जो आबादी है इतना क्षेत्र में, ये जो है एक लोकसभा क्षेत्र के लिए हो गई इतनी आबादी। फिर दूसरी आबादी को देखा जाता है, वो गिन करके एक बोला जाता है कि इतनी आबादी है तो ये अलग विधानसभा में होंगी। तो विधानसभा या लोकसभा को, तो अनुच्छेद बेरासी के अंतर्गत लोकसभा के लिए जो है वो परिसीमन होती है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। तो बोला जा रहा है कि दो हज़ार उनतीस के बाद ही अब ये लागू हो सकती है। तो जो भी हो, सरकार की जो भी मंशा हो, आरक्षण बिल की यात्रा कैसी रही तो सत्ताईस साल लग गए। सत्ताईस साल पूर्व जो है पहली बार ये देवगौड़ा सरकार का नाम याद रखना है आपको, अगर पूछ लिया जाएगा क्वेश्चन, देवगौड़ा, एच डी देवगौड़ा सरकार के टाइम पीरियड में 12 सितंबर दो उन्नीस सौ छियानवे को ये बिल आया था, लेकिन ये पेश, ये पारित नहीं हो पाया था, ये बिल लटक गया था। इसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी आए, इन्होंने काफ़ी प्रयास किया, काफ़ी बार इन्होंने दो उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, दो हज़ार तीन आदि आदि में इन्होंने काफ़ी प्रयास किया। उन्नीस सौ अंठानवे में प्रयास किया था। फिर मनमोहन सिंह आए, उन्होंने 2008 में प्रयास किया। तो लेकिन माना जाता है कि सत्ताईस साल से आज तक हम लोग ये चीज़ को अमली जामा नहीं पहना पाए हैं। तो अब आगे देखते हैं क्या होता है। क्या भारतीय राजनीति में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है? तो देखिए, राजनीति में है, क्यों है? क्योंकि लोकसभा में और रा, राज्य की विधानसभाओं में तो वर्तमान समय में बात चल रही है, लेकिन पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत हम लोगों ने देखा था तिहत्तरवां संविधान संशोधन में। तो इसमें आपको एक चीज़ याद रखना है कि यानी कि पंचायत में, नगरपालिका में आपको पता होगा कि तैंतीस जो सीटें हैं वो आरक्षित हैं। तो अनुच्छेद किसके तहत आरक्षित हैं? पंचायती राज के अंतर्गत। तो 243 का डी में महिलाओं के लिए आरक्षण है। बिहार में ये आरक्षण 50 फीसदी है, तो ये याद रखिएगा। कुछ राज्य है जहां पर ये लागू है, जिसमें बिहार का नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अगला है कि क्या संसद में महिलाओं, क्या संसद में महिलाओं की अभी क्या स्थिति है? तो भारतीय संसद में महिलाओं की वर्तमान समय में क्या है स्थिति? तो वर्तमान समय में आपको पता होगा सत्रहवीं लोकसभा में अब तक जो है टोटल बेरासी महिला सांसद हैं। बेरासी महिला सांसद हैं और ये बढ़ कर के कितने हो जाएंगे आरक्षण होने के बाद? आरक्षण लागू होने के बाद एक सौ इक्यासी हो जाएंगे टोटल। उस एक सौ इक्यासी में से चौवालीस आपको पता होगा एस सी एस टी के लिए होगा, एस सी एस टी महिलाओं के लिए, और एक सौ सैंतीस सीट जो है वो किसके लिए हो जाएगा? एक सौ सैंतीस जनरल और ओबीसी महिलाओं के लिए रिजर्व हो जाएगा। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। चलिए अब आगे हम देखते हैं, तो आपको सिर्फ ये याद रखना है कि सत्रहवीं लोकसभा में पंद्रह परसेंट जो है वो महिलाएं, सत्रहवीं वर्तमान समय में पंद्रह परसेंट महिलाएं जो हैं, बेरासी महिला वो है। और इससे पहले आपको याद रखना होगा कि जब प्रारंभ में महिला आरक्षण बिल लाने की जरूरत क्यों है, क्योंकि जब प्रारंभ में वर्ष उन्नीस सौ बावन में पहली लोकसभा गठित हुई थी उसमें मात्र पाँच परसेंट महिला थी और अभी भी कुछ ज़्यादा परिवर्तन नहीं आया है, मात्र पंद्रह परसेंट है। तो बावन में पाँच परसेंट, वर्तमान में पंद्रह परसेंट। लेकिन आप कॉमन सा चीज़ देखिए, जब हम लोग जनगणना करते हैं तो हम लोगों को क्या पता चलता है कि लगभग पचास फीसदी पुरुष हैं, पचास फीसदी पुरुष हैं और पचास फीसदी लगभग महिलाएं हैं। तो जब जनसंख्या में अनुपात ये है, जनसंख्या में ऐसा अनुपात है, तो फिर कम से कम तैंतीस फीसदी तो मिलना ही चाहिए। और यही तीस तैंतीस फीसदी की अधिकार को देने के लिए हम लोग इस तरह ये काम कर रहे हैं। अब आते हैं मेंस के प्रश्न पे, जो डायरेक्ट पूछा जाएगा, या तो आंसर राइटिंग में पूछा जाए या ऐसे में पूछा जाए। महिला आरक्षण के क्या-क्या लाभ हैं? तो काफ़ी सारे लाभ हैं। पहला लाभ जो है वो है महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ना। महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ना यानी कि महिलाओं को क्या मिलना, रिप्रेजेंटेशन मिलना। अगर महिलाएं सामने आएंगी तो महिलाओं को अगर लीडरशिप दिया जाएगा तो वो क्या करेंगी, महिलाएं सशक्त होंगी, यानी कि सशक्तिकरण, महिला सशक्तिकरण। महिला सशक्तिकरण के लिए आपको याद रखना होगा, महिला सशक्तिकरण के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है महिलाओं को आरक्षण दिया जाए ताकि इक्वलिटी आए समाज में। दूसरा क्या है, समाज में सामाजिक समानता आए। और तीसरा क्या है, महिला मुद्दों पर ध्यान जाए, महिला मुद्दों पर लोगों का ध्यान जाए। महिला ही महिला, महिलाएं ही महिला से संबंधित मुद्दों को क्या कर सकती है, पटल पे ला सकती है। ठीक है, तो आप तीन चीज याद रखिएगा, महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ाना, दूसरा समाज में सामाजिक समानता लाने के लिए इम्पोर्टेंट है, तीसरा महिला मुद्दों का ध्यान। ठीक है, ये तीन चीज अगला है कि राजनीतिक संरचना में परिवर्तन। राजनीतिक संरचना में कैसे परिवर्तन हो जाएगा? वर्तमान समय में मात्र पंद्रह फ़ीसदी महिलाएँ हैं। लोकसभा में क्या हो जाएगी? लोकसभा में महिलाओं की संख्या बढ़ेंगी। साथ ही साथ अन्य राजनीतिक पदों पर भी क्या होगा? अन्य राजनीतिक पदों पर भी जो है वो महिलाएँ आगे आएँगी। निर्णय लेने में उनको शामिल किया जाएगा, यानी उनकी सहभागिता बढ़ेगी, लोकतंत्र मज़बूत होगा। इसके साथ ही साथ समाज में सामाजिक सुधार, जितने भी सामाजिक सुधार हो सकते हैं समाज में, उनमें महिलाओं को की भूमिका अहम हो जाती है, चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, अन्य सामाजिक सुधार हो, महिलाएँ अगर आगे आएँगी तो ये सब सुधार संभव हो पाएगा। अगला है कि महिला अधिकारों की सुरक्षा तो महिला ही अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए तत्पर रह सकती हैं। तो याद रखिएगा कि महिला प्रतिनिधित्व से महिलाओं की अधिकारों की सुरक्षा की गई की जा सकती है, की जा सकती है, ठीक है, विशेषकर महिला स्वतंत्रता और स्वास्थ्य के क्षेत्र में। यानी कि महिलाओं से रिलेटेड महिला फ्रीडम की बात करते हैं, महिलाएँ क्या पहने, क्या खाएँ, क्या नहीं, ये तो महिलाओं से जुड़े हुए जो भी मुद्दे हैं वो महिलाएँ, महिला ही वो कर सकती हैं। अगला है राजनीतिक नेतृत्व का बढ़ावा। राजनीतिक नेतृत्व राजनीतिक नेतृत्व महिला आरक्षण से राजनीतिक नेतृत्व को बढ़ावा दिया जा सकता है और आरक्षित सीटों के उपयोग से नए और कुशल नेता विकसित हो सकते हैं। आप मौका दीजिएगा, आपके सामने में वो उनमें से काफ़ी ऐसी भी प्रतिभाशाली नेताएँ जो है वो आगे आएँगी जो आपको काफ़ी आपके लिए जो है वो उपयोगी और कुशल सिद्ध हो सकती हैं। अगला है सामाजिक जागरूकता। महिला आरक्षण से सामाजिक जागरूकता बढ़ सकती है क्योंकि यह महिलाओं के अधिकार और करंट मुद्दों को मुख्य विषय बनाता है। ठीक है, अगला है ग्रामीण और आदिवासी महिलाओं के लिए प्राथमिकता, यानी कि महिला आरक्षण को ग्रामीण और आदिवासी महिलाओं के लिए विशेष रूप से प्राथमिकता दी जा सकती है क्योंकि ये समृद्धि के मामले में सबसे असमर्थ होती हैं। तो अगर ग्रामीण क्षेत्र है, वहाँ वहाँ की महिला अगर वो सीट पे अगर वो होती हैं खड़ी तो वो जीतने की उनकी संभावना बढ़ जाती है, लेकिन <clears throat> चूँकि उनके पास अर्थ की कमी होती है, पैसे की कमी होती है, तो वो चुनाव लड़ने से जो है वो पहले चुनाव लड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन जैसे ये आरक्षण ये हो गया तो अब इससे क्या होगा, तो ग्रामीण और आदिवासी महिलाओं को के लिए भी क्या होगा, एक मौका आ जाएगा, एक अवसर आ जाएगा। फिर है सामाजिक सुरक्षा के लिए एक कदम। सामाजिक सुरक्षा, महिला आरक्षण से सामाजिक सुरक्षा क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण, खास करके महिलाओं के लिए कदम उठाया जा सकता है। अगला है महिला आरक्षण के विरोधियों का मत। महिला आरक्षण के विरोधी क्या क्या इसके विपक्ष में मत देते हैं, तो वो कहते हैं कि क्षेत्र क्षेत्रीय विशेषाधिकार का हनन हो जाएगा। अब क्षेत्रीय विशेषाधिकार का हनन हो जाएगा, यानी कि जो मुद्दे हैं वो क्या हो जाएगा, भटक जाएगा। यानी कि वर्तमान समय में जैसे मुद्दा मुद्दा क्या था, मुद्दा था कुछ अलग टाइप का मुद्दा था। महिलाएँ आएँगी, मुद्दा में क्या होगा, परिवर्तन हो जाएगा, महिलाएँ अन्य मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगी। तो कहने का सेंस है कि क्षेत्रीय विशेषाधिकार की उल्लंघन हो सकती है क्योंकि यह किसी विशिष्ट समुदाय को प्राथमिकता देता है। विशिष्ट समुदाय यानी महिला, तो महिलाओं को प्राथमिकता देता है, तो याद रखिएगा। अगला है कुशलता का मामला। यह विरोध करते हैं कि चुने जाने वाले उम्मीदवारों को कुशलता के आधार पर चुना जाना चाहिए, ना कि उनके लिंग के आधार पर। यानी कि महिला है तो महिला होने के कारण इन्हें ना चुना जाए, बल्कि मेरिट पे चुना जाए। तो एक तो ये बात भी जो है वो विरोधी कहते हैं। साथ ही साथ आरक्षित सीटों का प्रभाव, कुछ लोग इस बात का विरोध करते हैं कि महिला आरक्षण से आरक्षित सीटों का आरक्षित सीटों का प्रभाव हो सकता है और जिससे अनौपचारिक और अक्षम उम्मीदवारों को प्रमोट किया जा सकता है। तो ये है कुछ विरोधियों का मत। इसके अलावा समाज में विभाजन, बोला जाता है कि महिलाएँ जो हैं वो महिला आरक्षण देने से क्या होगा, समाज में विभाजन आ जाएगा। लिंग के आधार पर सीटों का जैसे ही आप प्रमोट करेंगे तो आप इससे क्या होगा, समाज में विभाजन पैदा होगा। फिर है संघर्ष का मामला, कुछ लोग कहते हैं कि महिला आरक्षण चुनौतियों और संघर्षों को कम कर सकता है, जो कि आवश्यक है ताकि उम्मीदवार स्वयं को साबित कर सके। कहने का सेंस ये है कि अगर मान के चलिए अगर मान के चलिए कि महिलाओं को आरक्षण दिया जाता है तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो कंपटीशन है, जैसे मान के चलिए अभी कंपटीशन है, यहाँ पर मेल फीमेल सब हर कास्ट के लोग, हर हर लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हर लोग जो है सो कंपटीशन टफ है। एक सीट को पाने के लिए कंपटीशन काफी टफ हो चुका है। लेकिन जैसे ही बाकी सबको हटा करके सिर्फ और सिर्फ महिलाओं को रखा जाएगा तो संघर्ष क्या होगा, कम हो जाएगा। अब एक सीट पर जो भी महिलाएँ हैं बस उन्हीं में कंपटीशन होगा, तो यानी कि क्या होगा, संघर्षों को कम कर देगा, संघर्षों को क्या करेगा, कम कर देगा। चलिए अगला है योग्यता के आधार पर चयन। योग्यता के आधार पर चयन का मतलब क्या है कि योग्य जो व्यक्ति है उन्हें जीतना चाहिए, ना कि लिंग के आधार पर आप सीट रिजर्व कर दे और उनमें से कोई महिला जीत जाए। ठीक है, अगला है आपातकालीन आवश्यकता। कुछ लोग कहते हैं कि महिला आरक्षण केवल आपातकालीन आवश्यकता के लिए होना चाहिए, ना कि नियमित परियोजना के तौर पे होना चाहिए। तो स्वाभाविक है, इसीलिए पंद्रह वर्ष की जो है अवधि तय की गई है वर्तमान समय में। लेकिन जब ये एक बार तय कर दी गई है तो ये धीरे धीरे कम ज़्यादा ही होंगी, कम होने का तो सवाल संभवतः नहीं बनता है। नैतिकता का सवाल, अगला क्या है, नैतिकता का सवाल, यानी कि कुछ विरोधक इसे देखते हैं कि महिला आरक्षण से नैतिकता का सवाल उठ सकता है क्योंकि यह विशिष्ट लिंग के लोगों को प्रमोट करता है जो अन्य लिंग के उम्मीदवारों के प्रति अनैतिक और अयोग्य हो सकता है। यानी कहने का मतलब है कि आप चुनाव में फेयर इलेक्शन कैसे करवाएंगे? तो जो बोला जाता है कि आप नैतिक रूप से आपको ये देखना चाहिए कि यहाँ पर भेदभाव ना हो, महिला पुरुष इन को अलग-अलग करके ना देखा जाए, लेकिन नैतिकता का सवाल लोग उठाते हैं। अब जो निष्कर्ष है, जो समापन है, वो क्या है? तो महिला आरक्षण एक महत्वपूर्ण कदम है जो महिलाओं के राजनीतिक, जो महिलाओं को राजनीतिक प्रतिनिधित्व, रा, महिलाओं के राजनीतिक प्रतिनिधित्व को बढ़ावा देता है और समाज में सामाजिक समानता की दिशा में कदम बढ़ाता है। तो आपको याद रखना है कि महिलाओं के राजनीतिक प्रतिनिधित्व को बढ़ावा देता है, पहला बात ये। सामाजिक समानता की दिशा में कदम बढ़ाता है, यानी कि सामाजिक समानता दि-, दिलाता है, दूसरा बात ये। तीसरा बात, इसके माध्यम से हम समाज को समृद्ध, समृद्ध न्याय और सामाजिक समानता की दिशा में एक कदम आगे बढ़ा सकते हैं। तो समाज को कहाँ बढ़ा सकते हैं? समाज को समृद्धि दिला सकते हैं, समाज में न्याय ब-, दिला सकते हैं, समाज में सामाजिक समानता दिला सकते हैं, यानी कि इन सब मामलों में जो है हम लोग एक कदम आगे बढ़ सकते हैं, जिससे समाज में समरसता और समृद्धि की दिशा में प्रयास किया जा सकता है। यानी कि ये जो है, ये महिला को आरक्षण दे देने मात्र से ये जो है सो जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, ये एक स्टेप है, एक स्टेप हम लोग क्या हुए, एक स्टेप हम लोग आगे बढ़ गए अगर आरक्षण देते हैं। और बहुत सारे स्टेप अभी तो मंजिल दूर है, अभी मंजिल दूर है और भी स्टेप्स लेने बाकी है। तो ये था आज का ये लेक्चर, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छा लगा होगा। चलिए, थैंक यू।